इदर अमेरिका ने भारत में फिय अमोधी के नितित में लोकतंतर की सेहत को लेकर चिंताओं को खारच कर दिया है अमेरिकी सरकार ने सुमवार को कहा कि भारत एक जीवन्त लोकतंत है जो कोई भी नई दिल्ली जाकर देख सकता है अमेरिकी सरकार का ये बयान इसलिए भी आहम है क्योंकि राहूल गांधी ने अपने यूएस दोरी में भारत के लोगतंत्र को लेका चिंता जाहिर कुई थी लेकिन यूएस सरकार ने ऐसी चिंताओं को सिरे सिख खारिच कर दिया अमारिका ने भारत में पीम नरेंद्र मोदी के नेतरतु में लोगतंत्र की सिहत को लेका चिंताओं को सिरे सिख खारिच कर दिया वाइठा उस ने भारत को एक जीवन्त लोगतंत्र पताया है और कहा है कि जो भी दिली जाएगा वो खुद ऐसा ही देख सकता है तरसल राहूल गांधी ने अमारिका में भारत के लोगतरंत को लेकर चिंता जाहर की थी इसी को लेकर कुछ पत्रकारों ने वाइट हाउस में प्रस कॉंफरेंस के दोनान भारत के लोगतरंत से जुड़े सवाल किये और इसके जवाब में John Kirby ने भारत में लोक्तनत के जिंतराओं को खारिच वर दिया अमारका की राष्ट्री सुरक्षा परिषद की स्ट्राटिजिक कम्यूनिकेशन की समयन वेक John Kirby ने कहा कि भारत एक जीवन लोक्तनता है और हम उमीद करते हैं कि लोकतांतरिक संस्थानों की मजबूती को लेकर चर्चा आगे भी होती रहेगी John Kirby ने कहा कि हम अपने दोस्तों के साथ अपनी चिंताओं को जाहिर करते हुए शर्माते नहीं है पियमोदी के अमेरिका दौरे को लेकर उन्होंने कहा कि ये दौरा दुनों देशों के संब्धों को मजबूत करने के लिए बेहद आयम है पिछने को समय से राहूल गांधी मौके मौके पर भारत में लोकतंतर को खत्रे में बताते हैं अमारिका दौरे पर भी वो भारत में लोकतंतर पर जिंता जाहिर कराये थे लेकिन अब राहूल को वाइट हाउस की बयान से बड़ा च्षटका लगा है अमारिका ने भारत में लोकतंतर की ज्वंकर तारीफ की है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी एक किस से चौबिस जून तक अमारिका दौरे पर आएंगे प्रधान मंत्री का ये राजिक्री दौरा होगा और उस दोरान पियमोदी अमारिका में संसत के दोनों सतनों के साजा सत्र को संबोधित करेंगे इसे लेकर अमेरिका में काफे उत्सा है पियमोदी के स्टेट विजिच में रक्षा और अनिक शित्रों से जुड़े कई बड़े डील्स पर भी मोहर लगने की उमीद की जा रही है